नमस्कार मित्रों, desirepoint चैनल के इस नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और हम कक्षा 10 की फिजिक्स का अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें हम विद्युत चैप्टर का अध्ययन कर रहे हैं। तो मेरे भैया, हमने अभी तक प्रतिरोधों का समांतर क्रम संयोजन तक का अध्ययन कर लिया था। अब आगे जो हमारा टॉपिक है उसका नाम है विद्युत ऊर्जा। और ये जो विद्युत ऊर्जा है ना, ये विद्युत धारा का तापीय प्रभाव के अंतर्गत आता है, इसलिए मैंने इसको एक नए तरीके से इंट्रोड्यूस किया है। यानी विद्युत धारा का तापीय प्रभाव भी आप समझ जाएंगे और आप विद्युत ऊर्जा भी समझ जाएंगे। ठीक है, एक बात और याद कर लीजिए कि विद्युत ऊर्जा की डिफिनीशन जो है ये कई बार पूछी जा चुकी है, तो आप अच्छे से इसे याद कर लीजिएगा। इस टॉपिक को ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, बहुत ज़्यादा बेसिक और आसान तरीके से समझिए कि इसकी डिफिनीशन कहती है कि किसी चालक में, भाई जैसे चालक कोई तार है तो हमने तार लिया है, तो तार लेकर हम क्या करेंगे, तार लेकर क्या करेंगे, उससे गड्ढा तो खोदेंगे नहीं, या फिर उससे किसी भैंस को या फिर किसी दूसरे जानवर को बांधेंगे नहीं। तार लेंगे, तार लेने का उद्देश्य यहाँ है कि भाई उससे हम धारा प्रवाहित करेंगे। तो वही कह रहे हैं कि मान लेते हैं कोई चालक है, जैसे कोई भी चालक हो, हम यहाँ पे एक चालक ले लेते हैं, चलिए यही एक चालक है हमारे पास, मान लीजिए, मान लेते हैं इसको पोलियो हुआ है, चालक को भी थोड़ा सा तिरछा बन गया है, तो मुस्कुराते हुए पढ़िए खूब आराम से। मान लेते हैं ये एक चालक है हमारे पास, तो कह रहे हैं कि यदि, यानी डिफिनीशन कहते हैं विद्युत ऊर्जा की, कि किसी चालक में विद्युत आवेश, आवेश यानी क्यू प्रवाहित होने से जो ऊर्जा व्यय होती है उसे विद्युत ऊर्जा कहते हैं। फिर से आराम से, भाई ये चालक है, एक तार है, मान सकते हैं कोई भी चालक है। अब इस चालक में जब विद्युत ऊर्जा यानी आवेश प्रवाहित होगा तो आवेश के प्रवाहित होने में जो ऊर्जा व्यय होगी उसे विद्युत ऊर्जा कहते हैं। फिर से कि किसी चालक में विद्युत आवेश प्रवाहित होने से जो ऊर्जा व्यय होती है उसे विद्युत ऊर्जा कहते हैं। बहुत लंबा नहीं खींच रहा, सिर्फ आपको डेफिनेशन याद कर लेनी है, बहुत बड़ा काम नहीं करना है आपको, ठीक है, ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होना इसके चक्कर में। तो अब ध्यान से समझिए कि जैसे ये चालक है, मान लेते हैं इसका एक सिरा ये हो गया, दूसरा सिरा ये हो गया ए बी, और इसमें जो आवेश प्रवाहित हो रहा है वो क्यू हो, ठीक है, और इसके सिरों के बीच का जो विभवांतर है वो V हो, तो यहाँ पे विद्युत ऊर्जा यानी W बराबर क्या होगा, तो यहाँ पे जो सूत्र बनेगा वो सूत्र बनेगा W बराबर V इंटू क्यू। कब? जब इस चालक के सिरों के बीच का विभवांतर V हो और इसमें प्रवाहित होने वाला आवेश, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि इस चालक में Q कूलाम आवेश प्रवाहित हो रहा हो, ठीक है। तो विद्युत ऊर्जा जो W होगा वो होगा V इंटू क्यू। बहुत ध्यान से समझिए एक बात और, कि इसका जो मात्रक होता है वो जूल होता है। क्या होता है? जूल। तो आप ऐसे लिखेंगे कि विद्युत ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा का मात्रक जूल होता है, होता है। ठीक है, एक बार फिर से कहीं नहीं जाना, आराम से याद कर लीजिए। क्या क्या पढ़ाया मैंने? मैंने कहा भैया किसी चालक में विद्युत आवेश, इस क्यू को अब मैं हटा देता हूँ क्योंकि आप समझ चुके हैं। तो किसी चालक में विद्युत आवेश प्रवाहित होने से जो ऊर्जा व्यय होती है उसे विद्युत ऊर्जा कहते हैं। अब अगर कोई चालक हो हमारे पास जिसके सिरों के बीच का विभवांतर V हो और उसमें Q कूलाम आवेश प्रवाहित हो रहा हो या फिर Q कूलाम आवेश को ले जाना पड़े, तो जो विद्युत ऊर्जा होगी यानी W होगा उसे V into Q से प्रदर्शित करेंगे, यानी W बराबर जो सूत्र बनेगा वो होगा V into Q। आसान सी बात थी, कुछ भी बड़ी बात नहीं थी। W बराबर सूत्र होता है V into Q, आपको ये सूत्र याद कर लेना है। और एक बात, इसमें केवल सूत्र ही सूत्र सिद्ध करेंगे। अब ध्यान से समझिए एक चीज़ और। तो अब आपकी दूसरी हेडिंग, इस हेडिंग को आपको बना लेना है। विद्युत ऊर्जा के बाद दूसरी हेडिंग है आपकी कि विभवांतर और धारा के पदों में विद्युत ऊर्जा। विद्युत ऊर्जा का सूत्र आपने ज्ञात कर लिया कि W बराबर होता है वी क्यू, या फिर आप इसे W बराबर V into Q भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस सूत्र को हमने ज्ञात कर लिया है। अब विभवांतर और धारा के पदों में विद्युत ऊर्जा, देखिए सूत्र ही सिद्ध कराएंगे और कुछ नहीं कराएंगे, ठीक है, क्योंकि सूत्र ही सूत्र आपको पढ़ने हैं न्यूमेरिकल के लिए। तो देखिए कैसे होगा, इस बात को मैंने लिख दिया है, बहुत ध्यान से समझिएगा कि यदि किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर V वोल्ट हो, जो जो लिखा है वही करेंगे, ठीक है। मान लेते हैं कोई चालक है, चित्र बना के समझाता हूँ भैया आपको कि मान लीजिए ये कोई छोटा सा चालक है हमारे पास, इसका एक सिरा ये हो गया ए, दूसरा सिरा हो गया बी, और इसके सिरों के बीच का जो विभवांतर है वो V वोल्ट हो, तथा इसमें I एम्पियर की धारा, मान लेते हैं कि इसमें I एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है कितने सेकंड तक, टी सेकंड के लिए प्रवाहित की जाए तो चालक में प्रवाहित आवेश कितना होगा। तो हम जानते हैं कि आवेश यानी Q बराबर होता है, कितनी धारा प्रवाहित हो रही है, I और ये T इंटू टी। हम ये सूत्र जानते हैं ना कि Q बराबर होता है I T, तो यहाँ से ये चीज़ निकली। अब ध्यान से समझिएगा, आपने सूत्र सिद्ध किया है, क्या सूत्र किया है कि W बराबर होता है V इंटू क्यू। तो चलिए इस V इंटू क्यू को समीकरण एक बना देते हैं और इसे बना देते हैं समीकरण नंबर दो। तो भैया यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे Q है और यहाँ पे भी Q है, तो Q के स्थान पे हम I T को रख सकते हैं, यानी Q का मान हम उठा करके समीकरण एक में रख सकते हैं। तो हम इस बात को लिख देते हैं कि मैं लिख लेता हूँ फिर आपको बताता हूँ।
तो Q का मान यानी इस Q का मान समीकरण दो से, ये वाला समीकरण दो से समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक का हमारे पास है W is equal to V Q, तो हम W लिखेंगे, W बराबर V, V के स्थान पर रहेगा इंटू Q के स्थान पे हम लिख देंगे I T को, I T। तो ये हो जाएगा W is equal to V I और T, जहाँ पे W विद्युत ऊर्जा है, V चालक के सिरों के बीच का विभवांतर है, I चालक में प्रवाहित धारा है और T यानी समय है। आसान सी बात थी, यानी विभवांतर आ गया V, धारा आ गई धारा, सॉरी ये है धारा, I आ गई, और इन दोनों के पदों में विद्युत ऊर्जा यानी W। तो ये एक सूत्र और सिद्ध कर लिया आपने, ठीक है। चलिए इसे बना देते हैं समीकरण नंबर तीन। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको समझ में आया है। फिर से समझिए, हम जानते थे कि एक सूत्र हमने पढ़ा है कि Q बराबर होता है I T, तो हमने कहा कि Q का मान तो हमें I T पता है और W बराबर होता है V into Q, तो समीकरण एक बना दिया V into Q को, यानी W बराबर V into Q को समीकरण एक बना दिया और Q बराबर I T को बना दिया समीकरण नंबर दो। और फिर हमने क्या किया, Q के मान को उठा करके समीकरण एक में रख दिया। तो जहाँ पे Q था वहाँ पे हमने Q के मान यानी I T को लिख दिया और हमें एक नया सूत्र मिल गया W बराबर V I T। अब और ध्यान से समझिए एक और चीज़, इसका मात्रक आप जरूर लिखें, इसका मात्रक जूल। अच्छा, अब कुछ और पदों में हम विद्युत ऊर्जा को ज्ञात करते हैं। धारा व प्रतिरोध के पदों में विद्युत ऊर्जा। तो धारा तो हमारे पास थी, हमने अभी देखा धारा और विभवांतर के पदों में, ये विभवांतर यानी V था और धारा I थी, इन दोनों के पदों में विद्युत ऊर्जा को देखा। अब हम देख रहे हैं कि धारा व प्रतिरोध यानी यहाँ पे कुछ ऐसा करें कि R भी आ जाए। अब विभवांतर नहीं चाहिए, अब R चाहिए, प्रतिरोध चाहिए। तो हम क्या करते हैं, हमने एक सूत्र पढ़ा है कि विभवांतर बराबर होता है विभवांतर यानी V बराबर होता है, क्या होता है V बराबर, V बराबर होता है I R। इसे बनाते हैं समीकरण नंबर चार। आपने पढ़ा था ना कि R बराबर होता है V अपान I, तो V बराबर क्या हो जाएगा, ये I का R में गुणा हो जाएगा, I R हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करें कि जैसे हमने Q का मान रखा था वैसे V का मान रख देते हैं। तो हम कहते हैं कि समीकरण चार से V का मान उठा करके समीकरण तीन में रखने पर, तो भैया समीकरण चार से विभवांतर V का मान समीकरण तीन में रखने पर, तो चार हमारा समीकरण ये है, समीकरण तीन क्या है ये, तो हम इसको लिखते हैं W बराबर V के स्थान पर हम उसका मान रखेंगे I R और इंटू I T. अब मैं इसको अलग करके लिखता हूँ ताकि आपको डाउट ना हो। तो मेरे भैया देखो ध्यान से, ये W है, W रहेगा, I into R into I into T, इस तरह से लिख सकते हैं ना, क्योंकि I और R के बीच में गुणा है और I और T के बीच में भी गुणा है। तो I का I से गुणा करेंगे, जैसे यक्स का गुणा करें यक्स से तो वो हो जाता है यक्स स्क्वायर, उसी तरह से I से I का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा W बराबर आई स्क्वायर, आर बच गया और टी बच गया, तो आई स्क्वायर आर टी। तो देखिए धारा व प्रतिरोध, देखिए धारा है आई है ना यहाँ पे, और प्रतिरोध क्या है आर, तो धारा और प्रतिरोध के पदों में भी हमने विद्युत ऊर्जा को ज्ञात कर लिया। अब एक काम और करते हैं कि विभवांतर और प्रतिरोध के पदों में ज्ञात करते हैं, देखते हैं कितने ज़्यादा पद हैं। ध्यान से समझिएगा, सभी सूत्र आपको याद होने चाहिए। अब हम इसको बना देते हैं समीकरण नंबर कुछ बना देते हैं, ये छः तीन था, ये चार है, तो चलिए समीकरण पाँच बना देते हैं, ठीक है। और इसका मात्रक जरूर लिखें जूल। अब देखते हैं, तो भैया हमने अगली हेडिंग बनाई है कि विभवांतर व प्रतिरोध के पदों में विद्युत ऊर्जा। अब ध्यान दीजिएगा, जब ये धारा व प्रतिरोध के पदों में विद्युत ऊर्जा पढ़ना था तो हमने देखिए यहाँ पे धारा लाई आई और प्रतिरोध लाया आर। अब हमें विभवांतर, विभवांतर यानी वी, विभवांतर यानी वी, चालक के सिरों के बीच का विभवांतर, और क्या चाहिए प्रतिरोध यानी आर। अब इन दोनों को भी उस सूत्र में रखना है, तो क्या करेंगे, हम जानते हैं कि एक सूत्र होता है आई बराबर वी अपान आर, ये होता है ना, कहाँ से होता है ये, ये ओम के नियम से, ओम के नियम से आप आगे लिख सकते हैं कि हम जानते हैं या फिर हमने पढ़ा है, हम जानते हैं, ठीक है, कि I बराबर होता है V अपान आर. इसको बना देते हैं समीकरण नंबर छः। तो समीकरण छः से आप I का मान उठा करके समीकरण पाँच में रख दीजिए, यानी जहाँ पे I है वहाँ पे हम V अपान आर को लिख सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, तो समीकरण छः से, समीकरण छः ये है, I का मान यानी आई ए, आई बराबर V अपान आर का मान समीकरण पाँच में रखने पर, तो समीकरण पाँच है हमारा W बराबर I square upon R T, यही ना है समीकरण हमारा पांचवा, टी स्मॉल में रहेगा, ठीक है। अब आई का स्थान पे हम लाएंगे V अपान आर को, तो देखिए W बराबर आई के स्थान पे आएगा V अपान आर, और चूंकि आई का स्क्वायर है तो इसका भी स्क्वायर हो जाएगा इंटू आर और ये टी। अब इसको क्या लिख सकते हैं कि W बराबर V का स्क्वायर तो V का स्क्वायर हो जाएगा अपान आर का स्क्वायर। आप यक्स को स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं या फिर यक्स इंटू यक्स लिख सकते हैं ना। तो इसका स्क्वायर करने के स्थान पे, आर का स्क्वायर करने के स्थान पे मैं आर इंटू आर लिख दे रहा हूँ, फिर इंटू ये वाला आर भी है और इंटू ये टी भी है, एक आर से एक आर कट जाएगा। अब बचेगा क्या, ये है W तो W रहेगा बराबर, ऊपर है वी स्क्वायर रहेगा इंटू टी, ये टी भी आ जाएगा और पूरे का बटा हो जाएगा आर। तो इस तरह से आपने देखा विभवांतर वी भी है यहाँ पे व प्रतिरोध आर भी है यहाँ पे, यानी विभवांतर व प्रतिरोध के पदों में विद्युत ऊर्जा। और इसको क्या लिखेंगे, मात्रा किसका, जूल। यानी कितने सारे पदों में हमने W का मान निकाला। तो सब कुछ एक साथ निष्कर्ष निकाल के आपको दिखाता हूँ। एक बार आपने W का सूत्र बनाया, W बराबर वी क्यू, फिर आपने विभवांतर व धारा के पदों में विद्युत ऊर्जा का अध्ययन किया, यानी जो सूत्र आपका बना है W बराबर वी I T. सारे सूत्र आपको याद होने चाहिए, ठीक है। फिर धारा व प्रतिरोध के पदों में आपने अध्ययन किया, तो जब धारा और प्रतिरोध के पदों में अध्ययन किया तो आपका सूत्र बना W बराबर आई स्क्वायर आर टी। फिर आपने विभवांतर और प्रतिरोध के पदों में अध्ययन किया, तो विभवांतर और प्रतिरोध के पदों में आपका सूत्र बना है W बराबर V square into T upon R. आप इसे डायरेक्ट चाहें तो आप इसे W बराबर V square T upon R joule भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब मैं पूरा का पूरा जितने सूत्र मैंने सिद्ध किए हैं वो सारे एक स्थान पे लिख दे रहा हूँ ताकि आप अच्छे से याद कर सकें। तो ये आपको लिख लेना है कि W बराबर वी I T भी होता है, W बराबर आई स्क्वायर आर टी भी होता है और W बराबर V square T upon R भी होता है। तो इतने सारे सूत्र होते हैं और इसका मात्रक होता है जूल। तो आगे एक नए वीडियो लेक्चर में फिर से आपसे मुलाकात होगी। इन सूत्रों को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। एक और बात, विद्युत ऊर्जा की डिफिनेशन अच्छे से याद कर लीजिएगा। धन्यवाद।